दमोह जिला मुख्यालय के जिला कलेक्ट्रेट कार्यालय में संचालित कार्यालय जिला संयोजक जनजाति कार्य विभाग के एक बाबू को लोकायुक्त की टीम के द्वारा तीन हजार रुपये की रिश्वत लेते पकड़ा गया है। वहीं प्रार्थी का कहना है कि इसके पहले वह एक एक हजार रुपये करके दो हजार रुपये दे चुका है। वहीं आज लोकायुक्त की टीम ने उसे तीन हजार रुपये की राशि लेते हुए पकड़ा है। इस बाबू का नाम पी एल लड़िया बताया जा रहा है, जिसने किसी मामले को लेकर के यह पैसे मांगे थे। वहीं जो पीड़ित है, जो आवेदक है, उसका नाम रेवाराम अहिरवार बताया जा रहा है। उसके द्वारा इसकी शिकायत लोकायुक्त में की गई थी। किसी एस सी एक्ट के तहत कोई राशि इसको मिलना थी और उस राशि को लेकर के बाबू के द्वारा पैसों की मांग लंबे समय से की जा रही थी। वहीं लोकायुक्त की टीम के द्वारा यह बड़ी कार्रवाई यहाँ पर की गई है। जिला कलेक्ट्रेट कार्यालय में पदस्थ जो आदिम जाति कल्याण विभाग है, वहाँ पर पदस्थ बाबू को लोकायुक्त के द्वारा पकड़े जाने के बाद यहाँ पर हड़कंप के हालात भी निर्मित होते नजर आए। Bureau report, ACN news, Damoh.
मामला यह है कि मेरी बच्ची एस सी एस टी के अंतर्गत जो पैसे आने थे, दो बार आने थे, एक बार एक लाख अस्सी हज़ार सेंशन हुए थे तो नब्बे हज़ार की जो हमारी एफ डी बनी थी उसके तोड़वाने के लिए यानी कि हमने कई बार गुहार लगाई, जो कि ये है कि अपना जैसे चलान आता है अपने यहाँ तो पैसे आधे मिल जाते हैं तो वो राशि नहीं मिली। फिर उसके बाद अपन इनके पास गुहार लगाते रहे तो इन्होंने हमसे पैसों की मांग की गई तो हमने पैसों की मांग पहले एक हज़ार दिए, फिर एक हज़ार दिए। आज लोक आयुक्त के माध्यम से मैंने तीन हज़ार रुपये दिए, जो कार्रवाई चल रही थी कुछ दिन पहले से वो आज दी। और इसके इन्होंने कई बार फ़ोन भी लगाया है पैसा मांगने के लिए कि कब देने आ रहे, कब देने आ रहे, इसकी अपने पास भी रिकॉर्डिंग है ऐसी सभी। और मैं ये मीडिया के माध्यम से मैं ये भी कहना चाहता हूँ, मैं भ्रष्टाचार के ख़िलाफ़ लड़ रहा हूँ अकेला, क्योंकि ये मामला हमारे गांव में भी आया है और हमारी पथरिया में भी मैं अभी भूख हड़ताल में बैठा था तो मुझ पर आरोप झूठे लगाए गए थे कि आप पच्चीस हज़ार रुपये लेके रफा दफा करते, इसलिए मैंने आज ये कार्रवाई करवाई, क्योंकि मैं जो है साक्ष्य बताना चाहता जनता के लिए और आपके माध्यम से सभी लोगों के लिए, मैं दोषी नहीं हूँ। मैं जो करवाता हूँ ओरिजिनल चीज़ करवाता या नहीं करवाता कि मतलब मैं कि लोग बोलते हैं कि झूठे हैं ये, उसके अलावा नहीं करवाते। इसलिए मैंने आज पूरी सबके सामने, जनता के सामने और सबके सामने बात रखी थी, अधिकारियों के सामने कि मैडम ऐसी ऐसी बात है, तो उन्होंने मुझे जो गाइडलाइन दी थी उसे अनुसार से अपन ने इनके लिए आज पैसे दिए।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रेवाराम अग्रवाल।
कौन है वो बाबूजी?
वो बाबूजी यहाँ पी एल लड़िया हैं, लिखते हैं जो जो ये एस सी एस टी की राशि आती वो देखते हैं, पद का नहीं अपन को मालूम क्या है।
बच्ची को किस प्रकार की राशि थी?
S C S C act के अंतर्गत राशि आती है जो, वो राशि थी हमारी।
कितने पैसे मांग
पैसे मांगे कितने?
हाँ कितने मांग रहे थे?
पाँच हज़ार मांग रहे थे। तो इसके पहले एक एक हज़ार करके दो बार दे चुके थे। अपनी राशि भी नहीं आई थी, उसके पहले भी अपन ये दे, दे चुके थे।
टोटल कितने पैसे मांग रहे थे?
पाँच हज़ार।
कितने दे दिए थे?
पहले दो हज़ार एक एक हज़ार करके दो बार मैं दो हज़ार दे दिए, आज मैंने तीन हज़ार और दिए थे।